सर विद्यार थे अंदा स्वागत है असी सत्वी क्लास टॉपिक कर देवें यां कंपेरिंग क्वांटिटीज यानि की राशियां दी तुलना हुने दी एब आसे साड़े को आठ पॉइंट इन एक्ससाइज देवाड़ी बुक चे पिछें सी पहली एक्ससाइज वेचे दो र डेली लाइफ वेच जडिया प्रॉब्लम से सब्सक्राइब डेली लाइफ ना रिलेटेड हो परांगे जिस तरह सब तो पहला प्रॉफिट एंड लॉस लाब याहानी ठीक है उन जिस तरह तुसी अपनी जिन्दगी वेच कोश्च चीजा खरीद देजे वेच देजे उद से बेसिस ते है ठीक है इता में एक पार्ट बीपार्ट सॉल्व करता पर एफ रैफ फ्रीजेटर इस बॉट फोर रुपिस 12,000 एंड फोर रुपिस 13,500 कि नदा एक रैफ फ्रीजेटर यानि कि फ्रिज तुहीं करीद दी किन्ने दी खरीद दी बाराहार बोट मतलों खरीद दी लेंडिक ते शोल्ड फॉर सोल्ड मतल वेज ती किने दी 13,500 वेज थी बाराहार हजार दी खरीद के 13,500 वेजद दी अब्वेसली सानू फ्रीज वेज के नुकसान नहीं होया बट लाब होया ते किन्ने परसंट लाब होया लोन असी की लिखांगे सब तो पहला खरीद म लोनों ही कॉस्ट प्राइज कैलने थे कि यह जड़ी इसी फ्रेज रेफ्रिजर रहें उ किन्हें दिखरी दी किन्हें दिखरी दिया से 12,000 ता बोटी जी जी मतलब सेलिंग प्राइज शेलिंग सेलिंग प्राइज सेलिंग प्राइज मतलब वेच मुल किन्ने दी वेची तेरह यारते पंद सुर पे दी इत्थो पिला ये तुसी देखना तर नो लॉस होंड़ा के प्रॉफिट होंड़ा ओविसली प्रॉफिट होंड़ा क्योंकि 12.000 दी खरीद के असी 13.500 दी वेची जे सेल वेच मुल जाद होए खरीद मनलों प्रॉफिट है जी वेच मुल काट होए मतलब जादा पैसे नी खरीद के काट दी वेच तो अब विसली सानु नक्सान होएगा लॉस होएगा ठीक है उन पहला प्रॉफिट फाइंड़ करो किन्ना प्रॉफिट होया प्रॉफिट यानि कि लाब किन्ना हो रहेंगे 13500 विच्चों 12- किता ते किना लाब होया 1500 रुपेदा सानु लाब होगा प्रॉफिट होनों ने का प्रॉफिट परसंट ये इस लाब दी प्रतिशत पता करो प्रॉफिट परसंटेज वो किस तरह उदा फॉर्मुला की प्रॉफिट अपान सीपी मल्टिप्लाइड बाइ 100 यानि कि जिनना प्रॉफिट होया बटा जिनना ख्रीद मोल सी सीपी मतलग कॉस्ट प्राइज ते जे गुना सो जे लॉस परसंट फिर लॉस ओवर सीपी ठीक है लॉस परसंट फार्ट टी बुक ते गिवन लॉस परसंट फारू लॉस ओवर सीपी इंटु हंड़र यानि कि लॉस बटा जिनना भी साथे को ख्रीद मोल लें गुना सो न किनना असी प्रॉफिट किनना ओए ऐसा नूं पंद्रह सो बटा सीपी सीपी यानिकि ख्रीद मोल सो किनना से कब बाराहए यार गुणा सुव सी सॉलव करना है इस ठीक है उना तिन दे पाठेस कठेंग होएगी तेंचार ती बारा है पंजा ती एक सब्सक्राइब फिर दो देपाड़े तो जीगी दो पंजी पंजी दूनी पंजाए दो नीचे मतलब पंजी बटा दो इन्हों मिश्रत पिन वेच लेक सकते बारा सही एक बटा दो प्रतिशत सानु की हो गया लॉस हो गया एस वरी प्रॉफिट हो गया ठीक है नेक्स्ट इसे एक्जांपल इसकास करें ताड़ी बुक दे सेकेंड प्रेशन जिड़ाया है वो की ऐसा देखो कि कनवार्ट इच पार्ट ऑफ दी रेशो टू परसंटेज ठीक है सनु रेशो गिवन है उन्हों कनवार्ट करना परसंटेज विच यानिकी अनुपात नूपात नूप कनवार्ट करना है प्रतिशत विच हसे कि इस से पेपला पार्ट देखो अनुपाध है कि 3 पात एक ऐनूपाध इक है है कि तीन कि ने प्रतिषात इंद जिनना कोल ले टोटल गुणा सो इतनो पिछली वीडियो विच देसे ज़ो प्रतिशाइट करना सी है सोनल गुणा करना हुन्द ठीक है तीन बटा जिनना जो जेडिटर में अनुपात दीब ता जिनना उन्ना दा जोड या लुड़े है सर मतलब तीन दा गेया पंजतर परसंत दूसरी टरम एक वी एक बटा कोल किनदा चार गुना सो थे फेर पंजी चोके सो थे पंजी यानिकी एदा मतलब तीन अनुपात एक इन दी परसंटेज गिन आए तीन जिड़ा पंजतर परसंटे देवेच ते एक किनना या साड़े को पंजी परसंट साथे को एक है ठीक है इससे तरह दूसरे उधे वीच तीन टर्म्स वेच अनुपात है साथे को दो अनुपात तिन अनुपात पांच करना सी ओसी ओफिए पहला जोड़ी वी साथे को पात रिशो दें टर्म उन्होंनों एड कर लो एड की तद एगया है दो तेन पांच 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 दस हुँन सब तो पहला इसी देखना इस रिशो विच दो किना बरसन दो बटा टोटल दस गुना हंड़र जीरो और जीरो कट्टेगी दस दुनी वी ठेक है उस तो बार तेन किने प्रतिशत है तेन बटा दस गुना साथ, तो दस तीए 3 प्रतिशत फिर पांच पांज बटा 10 गुना सव तो 25 परसन इस मतला आज इसे और जागी नुपात है 2 नुपात 3 अंपात 5 जड़ी प्रतिशत है 5 किनमाया 15 प्रतिशत assists है तम Home सीधे डीप पार्ट भी इससे प्रेशन दे सॉल्व कर सकते हैं नेक्स्ट जिड़ा कोश्चन है जड़ेगों वह गया इससे एक्सेसाइज दे चोथा प्रेशन है ठीक है उदी में स्टेटमेंट पे लए थे लिख देना है हां जी आप में स्टेटमेंट लिखी है अरुन बो सेवंटी थाउजन वाट वाट वाज़ द परसंटेज ऑफ प्राइल इंक्रीज किंदा अरुन ने एक कार खरीद दी किनने करीदी तीनलाख पंजाह यार दी अगले साल उसकारद कारदी कीमत वद के तीनलाख सत्तर है यार होगी किंद हैं दस्व किनने प्रतिशत कीमत और किनने साथ को 3,50,000 ठ् pathetic फिर इंक्रीस्ड प्राइज Incости прाइज मतलों वर्ड के उधा कार्द मुल्द किनना time को अगले साल उगकिन उगए 3,70,000 अहीं सी पता करना चुक किनना इंक्रीज ओज प्राइज इंक्रीस div फ्राइज कीमतो वैच माही जु टीक है हुँ पहिला तिन लाख पंजाहियार से गा बाट चू तेन लाख सतर यार होगे तो किनना वद गया माइनस करके पता लगएगा तिन लाख सतर यार विच तेन लाख पंजाहियार माइनस करांगे तो एक ना आएगा सड्ड़ै को वी हिय यार यानि की वी हिय प्रृप विभी की में एक साल वेच वाद गी नहींच प्रतिश्यत कि पर्संटेज कि ऑफ सिंप्रीजिंट इन प्राइज घंने पिर्षंट सूब्स और ठेक है किन्य पर्संट बोऽे तो किस तरह पता करना जिन्ना प्राइस वधिया किन्ना वद्विज यहर बटा ओरिज्ञ प्राइज किन्ना सी क्या तिन लग पंजा हियार इन गुणा सौंट ठेक है तीसरे वे चुने population दी गाल कीती है एक शेयर दी population है ओ पची है रतों कट के चवी है रपांस होगी ते किन्नी population जड़ी percentage किन्नी परसंट कटी जिन्नी कटी बटा original पहलना किन्नी सी गुना सो ठीक है इन्हीं हुन आद देखो चार जिरुआ कटी यह जानेगी है मैं मैं होना 100 15डी दिग दो में 5 ते पड़े सत्तु पाइब पैंटी ध्यू पांज साव यह आगया सड़े को दू गुनावी बटा सत यानी की चाली बटा सत इन्नू फेर मिश्रत पे इन्वेच तो इस से लेख सकें सत्तु पांजा 25 यह तान्यू कन्वर्ट और दस्सक्था ठीक है जड़ा फ्रेक्शन्स ते फ्रेक्शन चैप्टर जड़ा कीता सिगा पिनना ओधी वेच दस्य आप ही किसे आण उचित पेननों मिश्रत वेच किस तरह कनवर्ट करता है यारी कि इंप्रॉपर नों मिक्स्ट फ्रेक्शन वेच ते फॉर्टी नों सेवन डिवाइड करांगे सेवन फाइव थर्टी फाइव पांच बचया नों किस तरह लिखना कोशेंट इद्धर आएगा रिमेंड र बुक दा नाइन्ध कोश्चन दा एपार्ट इदे विच्छ है कि इदी भी मैं पला स्टेटमेंट लेखे देना उना स्टेटमेंट में लिखी हो यह दी फाइंड आमांट तो बीपेड अट दी एंड आफ त्री एर्स एप प्रिंसेपल इस रुपिस ट्वैल वंडड ने जिदो तुस्ट पैसा व्याज दे लिन देजी ठीक है इस तरह सी बैंक विच पैसा जमा करा है तो बैंक के सब्सक्राइब पैसे ते कुछ चेरबार तिन्ना मीने बाद शे मिने हर साल बाद उते विच्छ पहुंदा इंट्रेस्ट पहुंदा है प्लिएर उना रिलेट जिस तरह मलो नूपी ना ही डिनोट करना पी बैंक वेच तुसी बारां शो रपिया जमा कराया ठीक है पी मतलब पिंस प्रिंसिपल मूल दरन किना पैसा जमा कराया बैंक वेच बारां सो रोने जिला बैंक के आऊ बारां प्रतिशत दे साबना तन्नों इंट्रेस्ट दिन अजय सोगतไร के पार एनम पार एनम मतलब एक साल दा बाराँ प्रतिशत एनम मतलब एक साल ते कनी चỗi वस्ते तें साल वस्ते मतलब टाइम किना आ पागए सड्थे को 3 साल थ्री येर्स यानिकी टूसी बैंक विच बाराँ कु रुपीञां कर है बैंक तो बाराँ प्रतिशत दे साबना एक साल दे साबना ता नू व्याज देएगा ति तिन्ना सालाबाद वाड़ा पैसा किन्ना हो जेगा find the amount to be paid at the end of three years ठीक है यानि कि बैंक ता नू तिन्ना सालाबाद किन्ना अमाउंट पे करेगा ते असी पहला है थे व्याज पता करांगे व्याज नों इसी इंग्लिस्ट कह लेने हैं इंट्रस्ट उद्ए एक फार्मूला हुंदा है हाईर क्लासे वे तुह पढ़ोगे प्रिंसिपल गुना रेट गुना टाइम बटा सौ ठीक है एफ फार्मूला है इस नालते सर्फ दो कि स्वाल है तो डीबुक को दो जा तिन होनगे दस्वां ग्यार माइं भी है होने थे मूलता न पर लो बारा सू रेट केस दार ते यह साथ देको बारा प्रतिशत टाइम है का तेन साल बटा सौ इन्नू सौल्व करो दो जीरो अकटेंगे बारा नों ब देका चार यानिकी 400 बट्ती अमाउंट को एस दिन साल बाद आनु तो इस दो किन ना पैसा जम कर आए से का बारा सो फ्लस तेन साल विच तानू बारा प्रतिशत दे रिखना किना व्याज मिल गया 400 बत्ती इदा मतलव ता उन्नू तेन साल बाद किना पैसा देगा बैंक इ ठीक है एसी गत्व टॉपिक लास्ट एक्सरसाइज सेगी बाकिस वाल वित उसी सॉल्व करने जड़ा नहीं पता लगदा हो पुछना है क्लियर सुत्तान बात सारे अंदर